जाए गरम जाए घलो फ्रेंड़्स चाहे पिएगे चलिए आये चाहे पीटे-पीटे आज डिसक्स करते हैं पाँच ऐसे पॉइंट्स जो की आपको मसल बिल्डिंग प्रोग्राम में और तेजी लेकर आएंगे याने कि आपको मसल बिल्डिंग को बढाएंगे और फैट को गटाएंगे तो क्या है पाइस पॉइंट आई यह देखें इस वीडियो में फ्रेंट्स डाइट का जो प्रिंसिपल है इसको समझाने से पहले मैं आपको यह बता दूँ कि हमारी बोड़ी में कुछ हार्मोंस हैं मैंने जो लास्ट वीडियो किया था उसमें मैंने हार्मोंस को उपर बताया था कुछ ऐसे hormones हैं जो हमारे body को बनाने में यानि कि anabolic है जो गमारी को बनाने में help करते है और कुछ ऐसे hormones है जो हमारे को catabolic statement Magazine मैं Office यानि हमारी muscle को खराब करते हैं हमारे जो जो छहतम करते है तो जो last video था इस video में मैं आपको एक चीज़ और बताना चाह nov हूँ वो है जो हमें एक एनाबॉलिक एजेंट है मारी बोडी के नंदर जो की है इंसुलेंट जी हाँ आपने सही सुना इंसुलेंट अरली 90s में और 2000 के जो स्टार्टिंग में तब के बोडी बिल्डर्स ने इंसुलेंट को यूज करना शुरू किया था जो लोग नॉलिज उतना यूज नहीं होता है बोडी बिल्डिंग में जितना की पहले होता था तो इंसुलेंट क्या है एक एनबॉलिक एजेंट है हमारी बोडी के अंदर यानि कि हमें मसल को बढ़ाने में हल्प करता है तो सीधा-सीधा फंडा यह है कि हमें अपने डाइट के प्रिंसिबल् अब लॉपर होता है काब्स कंवर्ट होते हैं ग्लूकोस में ग्लूकोस की वज़े से हमारा ब्लड शुगर लेवल उपर आता है उसको कंट्रोल करने के लिए हमारी बोडि इंसुलेंड को रिलीज करती है ताकि वह ब्लॉड शुगर लेवल को नॉर्मल पर लेके आए और काम होता है कि उसको जो glucose को उसके receptors के पास भेजें जहाँ glucose की नीड है अगर आपकी muscle की नीड होगी glucose की तो muscle के पास जाएगा और अगर muscle की नहीं है और बाकी organs की नहीं है तो वो उसे fat cells के पास भेज देगा यानि कि उस टैम वो काब आपको फैटी करने में और ज़्यादा मदद कर रहा है ना कि आपको आपको मसल विल्डिंग में हेल्प कर रहा है ठीक है तो अब शुरू करते हैं पहला पॉइंट फ्रंट्स आप में से बहुत सारे लोग यह समझ रहे होंगे कि इंसुलिन जैसे मैं बोल रहा हूं उससे सबसे यानि कि इंसुलिन को बहुत ज़्यादा अगर बोडी में बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो तो बहुत अच्छे गेंस होंगे जबकि ऐसा नहीं है हमें से तीन घंटे के इंटरोल में एक मील लेना है उससे होगा क्या उससे आपके जो इंसुलिन के लेवल है वो ड्रॉप नहीं होंगे बहुत ज़्यादा क्योंकि जैसे आपने कुछ भी काव वाला आइटम खाया तो आपको आपकी बोडी इंसुलिन रिलीज करेगी और उसके कि ज्यादा इंसुलिन बनेगा क्योंकि अगर मैं ज्यादा काप्स खाऊंगा तो ज्यादा इंसुलिन रिलीज होगा बडी में तो क्या होगा कि इंसुलिन फिर स्पाइक होगा और आप बहुत देर तक खानी पाएंगे और आपने ज्यादा खाया तो आप बहुत देर तक नहीं खा पाएंगे तो उस केस में क्या होगा कि इंसुलिन स्पाइक होंगे उपर नीचे उपर नीचे इस तरीके से इंसुलिन स्पाइक बनेंगे जो कि आपके लिए सही नहीं है metabolism एक तरीके से खराब करनाए वाली बात है आप metabolism को बनाए रखें यानि कि एक level maintain रखें कि थोड़ा खाया यानि कि थोड़ा सा insulin बोड़ी में रिलीज हुआ उसके बाद जैसे अगर वो थोड़ा से ही ड्रोप होता है फिर हमने कुछ खाया तो इस तरीके से एक level पर insulin बना रहेगा वो ज़्याद अच्छा सिनारियो है अब चलते हैं दूसरे point पर friends दूसरा point है eat your proteins, healthy fats and fibers before you eat your carbs ये क्या है इसमें आप सीधा सा फंड़ा है आप जब भी कोई meal खाते हैं तो उसमें आपने ये सारी चीज़े खानी है आपने proteins खाने है, आपने healthy fats खाने है आपने उसमें fiber भी लेना है उसके बाद यानि कि उसी meal के दोरान ही एक meal में ही उन चीजों को खाने के बाद आपने carbs वाली item को खाना है देखिए इससे होगा क्या फाइदा आपने protein पहले खा लिया, आपने healthy fats पहले खा लिया तो अब आप comparison में जैसे कि पहले carbs ज़्यादा खाते थे already आपने कुछ हिस्सा अपने पेट का भर लिया, तो obvious सी बात है कि अब आप carbs कम खाएंगे carbs कम खाने से insulin sensitivity जैसा कि मैंने पहले बोला है नहीं होगी बहुत ज़्यादा एक regular interval पे आप खा ही रहे हैं तो उससे insulin का level जो है बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होगा हमें इस तरीके से खाना है और इस तरीके से खाने में एक फाइदा और होगा कि हमारी body fat की तरफ ज़्यादा ना जाके muscle building की तरफ ज़्यादा रहेगी क्योंकि proteins को use करती है हमारी muscles और उसके साथ में अगर fiber और healthy fat आड़ करेंगे तो एक तरीके से हम अपना digestion को थोड़ा सा slow down कर रहे हैं यानि कि अगर कोई fast digestion वाली चीज़ खाई है उसमें हमने यह सारी चीज़े अड़ कर दी है healthy fat side कर दिये fiber आड़ कर दिये तो उससे उसका digestion थोड़ा सा slow down हो जाता है जो कि फायदा करता है उसको fat cells के पास ना जाने से रोकता है और आपको muscle building की तरफ रखता है अब चलते हैं third point की तरफ friends यहां मैं आपको एक बहुत ही एक ऐसी चीज़ बताने वाला हूं third point में जो कि आप अपने fibers को add करने के लिए जरूर add करें बहुत ही कमाल की चीज़ है यह है e-sub goal जी हाँ e-sub goal इसे cilium husk भी बोलते हैं इसमें जिन लोगों को नहीं पता है इसलिए मैं बोल रहा हूं ताकि दोनों भाशा में e-sub goal cilium husk इसमें करना क्या है इसके छोटे-छोटे pouches मिलते हैं बाजार में या फिर आप करीब-करीब दस ग्राम की quantity दिन में तीन से चार बारी या दो से चार बारी जैसा भी आपको ठीक लगे उतना आपने consume करना है before meal जैसे कि मैंने पहले बताया पिछले point में कि protein healthy fats और आपको fiber पहले लेना है तो fiber में आप ये cilium husk को add करें और meal से पहले खाएं इससे बहुत ही कमाल का digestion रहेगा देखिए आयरुवेद में बोलते हैं कि जब तक आपका पेट ठीक है आप पेट आपका निरोगी है तो आपको कोई रोग जल्दी से नहीं पकड़ने वाला तो जब तक आपका digestion ठीक रहेगा आपने ये चीज नोटिस की होगी कि आपको मसल बिल्डिंग भी तब तक ज्यादा अच्छा पेस पर चलता है जब आपका इस चीज को ना होने देने के लिए आपने इस चीज को एड़ करना है अब चलते हैं चोथे पॉइंट पर फ्रेंड्स फॉर्थ पॉइंट एक एक सेप्शन है जो मैंने पॉइंट नंबर टू बताया था यानिके जिसमें ने बताया कि आपको हर मील में प्रोटीन हेल्दी फैट्स और फाइबर पहले खाना है काब्स को बाद में खाना है तो सिर्फ एक मील जो कि हमारा वर्काउट के बाद वाला मील है इस मील में आपने सिर्फ कार्बो हैड्रेट और सिर्फ प्रोटीन लेने हैं इस मील में आपको ना तो हेल्थी फैट्स की जरूत है ना ही आप अपने muscle cells के पास में protein को और carbs को पुचाएंगे, उतना अच्छा है, तो इसके लिए आपको carbs जो रखने हो simple carbs रखने हैं, after workout, बाकी time आप कोशिश करेंगे complex carbs खाएं, बट ये वाला meal जो है, इसमें वो rule number two नहीं चलेगा, इस time में आपने simple carbs plus 7 में protein रखना है, protein में वे protein ज हमको यूज करना है, तो ये तरीका रखें, इसमें आप कुछ लोग मैंने देखा है, वो क्या करते हैं, कि glucose यूज करते हैं, वो अपने वे protein में add कर लेते हैं, glucose हो या कोई भी fast digestion वाला काब ले लो, आप जो कि उसमें add करके, वो जल्दी से जल्दी आपके muscle cells के पास पहुं don't go for ketogenic diet, ये मेरा opinion है, या फिर बहुत low carb diet पे आप मत जाएए, जैसा कि मैंने starting में समझाया है, वीडियो के, कि insulin जो है, वो एक तरीके से anabolic agent है हमारी body में, तो और carbs के खाने से ही, हमारी body में insulin spikes, sorry, insulin का level जो है, वो maintain रहता है, insulin raise होता रहता है body में, जो कि एक anabolic condition देता है body को अगर आप बहुत low carbs पे या ketogenic diet में जाएंगे, तो उसमें क्या होगा कि body insulin sensitive नहीं रहेगी, उसमें आप बहुत लंबे time तक करते रहेंगे, ये जरूर है कि हाँ, इसे fat reduction में कई लोगों को फायदा होता है, बट अगर आप muscle building program में हैं, तो ketogenic diet का कुछ दिन हो सकता है कि आप को फायदा दिखाई दे, बट अगर आप उस चीज़ को लंबे time तक रखते हैं, तो उससे negative effects ज्यादा आने लगते हैं, या फिर जब आप दुबारा carb diet पर वापस आते हैं, तो फिर से fat proton होना शुरू हो जाता है, यानि कि फिर fat percentage बढ़ता हुआ दिखाई देता है, तो मेर काप cycling कर सकते हैं, बट don't go for ketogenic diet या बहुत low carb diet वो आप मत करिएगा, ये थे 5 point आजके, I hope आपको ये तरीके आप implement करेंगे, तो बहुत अच्छे results आने शुरू हो जाएगे, जल्दी से जल्दी इनको implement करके देखिएगा, एक दो हथते में आपको result आने शुरू हो जाएगे और उसके बाद आप में को comment कर सकते हैं, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, logical लगा हो, तो like कर सकते हैं, मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें, मैं हर भार बोलता हूँ आप लोगो को, कि channel subscribe कर दीजे, और उसे भी बोलें, अपने दोस्तों से भी बोलें, अगर आपको ये content अच्छा लग रहा है, और में को आप comment कर सकते हैं, कि किस तरह की वीडियो, किस subject के उपर आप देखना चाहते हैं, ताकि मैं जल्दी से जल्दी उन वीडियो को आपके सामने पेश कर सकूँ, और इसी hope के साथ चलता हूँ, आज का वीडियो यहीं समात करता हूँ, good bye, थैंक यू एंड जय हिम